बिग बॉस OTT 3 खतम हुए तो बहुत दिन हो चुका है लेकिन OTT 3 पे एक फैमिली था जिनका ब्लॉगिंग तो इस जनम में खतम नहीं होगा क्योंकि उनके पैस तो है भई बहुत सारे पैसा अर्मान तो ऐसे सीना ठोक के बोला था कि आओ बेहन मैं काम देता हूँ मेरे पैस सारा काम है मेरा तो साथ साथ बंगला है आट आट गारी है क्या समझोगे मेरे पैसे का हाला तो इतना पैसा कहा सा आया भई ब्लॉग से आया मुझे एक चीज समझ नहीं आता मैंने एक दिन पाइल क्रितिका मलीक अनभार मलीक सर्च किया ता मैं थम्नेल से फोटो लेने के करा हें हैं अगर आप गूगल है इन लोगों का दिखाता है कि जिंगर यह जो तीनों जनई अलग-अग डेफिनिटली सर्च करना है एक सरे तीनों का सर्च करोगा अलग-अलग करके तो आजिए सिंगर है सिंगर तो मुझे नहीं पता है इतना मुझे बाता है कि व्लॉग बनाते हैं और उसके आगे तो नहीं बता लेकिन जो अभी हो बिग बॉस OTT 3 तो खतम हो चुका है लेकिन इन लोगों का व्लाउब और उसमें बगवास तो खतम नहीं होने वाला फिर से ही ऐसा कुछ कहा है पाइल मलिक ने लेकिन इस बार विशाल पांडी को लेकार विशाल पांडी का थपड़ वाला केस तो कॉइट फेमस था बिग बॉस OTT 3 जितना भी नला सीजन हो लेकिन वो थपड़ वाला कांड थोड़ा हिट था जैसे के अभी तो सबको पता लग गया होगा कि अर्मान मलिक का जो थपड़ था वो था कैलकुलेटिव यसा ने के बहुत वीवी के लिए एक दम बहुत जादा कंसर्ण हो गया है बहुत प्यार है थर्ड वीवी के लिए ऐसा कुछ नहीं था वाई यह जो भी अभी तक अगर सोच रहे हो कि प्यार के चटकर में थपड़ मार दे ऐसा कुछ नहीं था उसका बस इतना था जैसा अभी शेक कुमार बन गया थे हीरो उसको भी बनना था हीरो लोग सोचेंगे इंडियन पब्लिक है वही इमोशन जादा काम करता है लोग सोचें लेकिन पाइल मल 맞아 को सब alignment लेकिन उन्हें है जो जग्ड़ा लगाए था उनको ही अभी तक भी उसके अंदर ही उनको ही अबी तक भी प्रॉलम है और अभी तक भी बिडियो बना राया है इसी टॉपिक पर तो रिसेंट्ली पायल मली ने विडियो बना था व्लों लków विडि मुझे बुलाएंगे तो आप लोगों को भी बुलाओं में डॉन्ट वरी जो भी हो पाइल मलीक कैसे कुछ एक सलिब्रेशन पर थे तो वहां पर ब्लॉक बना रही थी और ब्लॉक बनाते बनाते बोली भई विशाल को तो मेरी हस्बन के वज़े से बहुत सिंपथी मिला था जी हाई यह पाइल मलीक का कहना है कि अगर मेरा हस्बन इसको थपर नहीं मारता तो इतना हिट कैसे हो जाता विशाल का फॉल्वर्स कैसे बढ़ जाता विशाल इतना फेमस कैसे हो जाता विशाल को इतना प्यार कहां से मिलता जी हाई यह पाइल मलीक का वर्षर है पाइल मल मैं बहने करिक्षान कृविंटी मैं वैंक्त लोग करना लु आ हो यह मुर्मीं चाहिए죠 दुवशों कि मैं विष्चान को कभी आपना इस गभी लोग जानती थी मैं विष्चान कोई मेरा बैठा नहीं है। इसा नहीं कि बहुत पढ़ उसमें रहता है जानती हूँ as an influencer, as an dancer वो जो content बनाता है उसके according में जानती थी उसके एक बहुत ही hit गाना था उसका जो तीन की एक zone था एक friend था जैसे शमिक्षा, भाविन और विशाल इतना सुन्दर गाना था इतना सुन्तर गाना था मैंन साइन म temos गुडू लाकर कि और इश्क के तरह सर्च करोगा तो मिल जाएगा I hope so लेकिन अर्मान मलिक का काना तो भई मैंने कभी नहीं सुना तो आप कैसे बोल सकते कि आप लोगों को नौकरी दे रहे हो आप लोगों को यह कर रहे हो